आखिरकार हमें कैसे पता चलेगा कि बरहम घिस चुका है, कैसे बदले? नमस्कार दोस्तों, अगर आप स्पेलर मशीन चलाते हैं तो बरहम को कब और क्यों बदलना चाहिए और साथ में फायदा क्या होता है, नुकसान क्या होता है, उसी के बारे में फुल डिटेल जानकारी देने वाले हैं। तो नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये छः वोल्ट का एक्सपेलर मशीन है। अगर आप एक्सपेलर मशीन में अगर तेल की पेराई करते हैं गोठन की, तो आप अगर पता करना चाहते हैं कि मेरा बरहम घिसा है या नहीं घिसा है, उसके लिए आप पार्ट को तो खोल कर नहीं चेक कीजिएगा कि मेरा बरहम घिसा है या नहीं घिसा है। तो सिंपल सा आपको ट्रिक बताने वाला है कि आप कैसे बिना खोले हुए आप पता कर सकते हैं कि मेरा बरहम घिसा है या नहीं घिसा है, उसी के बारे में फुल डिटेल जानकारी देने वाला है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये छः वोल्ट का एक्सपेलर मशीन है। तो स्टार्टिंग में यहाँ पर सिंपल दो इंची का लगता है, इसके बाद यहाँ पर अढ़ाई इंची का बरहम लगता है। तो आपको सभी को पता होगा कि अधिकतम अढ़ाई इंची वाला ही बरहम घिसता है। तो स्टार्टिंग में अगर तेल की अगर आप पेराई कीजिएगा गोठन में तो यहाँ पर ही तेल गिरता है। इसके बाद अगर यहाँ घिस जाता है तो इसके बाद पता चलता है कि यहाँ पर तेल चूने लगता है, जो कि हम आपको वीडियो में आगे दिखाने वाले हैं कि मेरा यहाँ छोड़ के यहाँ पर थोड़ा सा आगे गिरने वाला है, लगा है, जो कि कुछ दिन बाद हम बरहम चेंज करेंगे तो उसका भी हम आपको वीडियो बनाकर अवश्य देंगे। तो यहाँ पर आपको गिरने लगेगा। साथ में क्या होगा कि जाम धरने की संभावना ज़्यादा होने लगता है, क्योंकि यहाँ पर खल का मात्रा ज़्यादा रखने लगता है। तो क्या होता है कि रात भर में आपको ज़्यादा जाम धरने की संभावना बढ़ जाता है। तो तो हम आपको पहले भी एगो वीडियो में ट्रिक बता चुके हैं कि वैसे भी आप कीजिएगा पानी डालकर तो आपको कभी भी ज़िंदगी में आपको जाम नहीं धरेगा, जो कि अगर आप नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाकर आप देख सकते हैं वो वीडियो को। आपको उस वीडियो का अगर आप फॉलो कीजिएगा तो आपको ज़िंदगी में आपको हम विश्वास देते हैं कि कभी भी आपको स्पेलर मशीन जाम नहीं धरेगा। तो आपको यहाँ पर ही हो जाएगा। यहाँ पर जैसे स्टार्टिंग में यहाँ तेल गिरता है तो इसके बाद यहाँ पर गिरने लगेगा।
Justin
और दूसरा तरीका यह क्या होता है कि जहाँ आपको तेल की पेराई अगर करते हैं तो चार राउंड में पाँच राउंड में अधिकतम फाइनल हो जाता है। अगर तेल की पेराई का अधिकतम चार राउंड काफ़ी होता है पेराई करने के लिए, अगर आपको बरहम बढ़िया और नया है तो। और वहीं अगर पुराना हो जाता है तो आपको पाँच से छः बार डालना पड़ेगा, तो आपको इससे भी प्रॉब्लम हो जाएगा। और साथ में अगर वैसे बोले तो तेल की परसेंटेज में कमी तो ना ना के बराबर ही जो देता है वही देता है, पर आपको तेल की खपत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि जहाँ आपको चार खामा पेराई करना चाहिए वहाँ पर पाँच खामा छः खामा अगर आप डालिएगा तो आपको डीजल यूं ही बर्बाद होगा, पैसा वेस्ट आपको होगा। तो आपको टाइम टू टाइम आपको बरहम को चेंज करता ही ना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर नहीं कीजिएगा तो आपका ही नुकसान होगा। तो हम आपको दिखाने वाले हैं कि बरहम घिसा हुआ कैसा होता है और नया हुआ नया बरहम किस तरह। ये जो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये घिसा हुआ बरहम है, जो कि आप देख सकते हैं कितना घिस चुका है। वहीं अगर नए की बात की जाए तो ये जो आप देख सकते हैं ये नया बरहम है, ये जो कि लोकल ही कंपनी है, कोई कंपनी का खास नहीं, इसीलिए ये थोड़ा सा पुराना टाइप आपको लग रहा होगा। पर इसमें अगर आप लीजिएगा तो कंपनी का भी बरहम आता है, जो कि आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा भी नहीं घिसा हुआ है, क्योंकि एक दो स्टार रखना ही पड़ता है, जो कि हम कुछ दिन बाद इसको हम चेंज करने वाले हैं, जो कि अधिकतम अढ़ाई इंची वाला ही घिसता है, जो कि आप देख सकते हैं एक्स्ट्रा एक आध को रखना ही पहले भी थोड़ा बहुत घिस चुका था, इसके बाद भी मैंने थोड़ा बहुत और भी चल सकता था, इसके बाद भी मैंने पहले ही चेंज कर दिया, क्योंकि अगर टाइम टू टाइम अगर आप चेंज नहीं कीजिएगा तो आपको तेल में बहुत दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि एक ही चीज़ को चार से पाँच बार अगर आप डालिएगा आवश्यकता से ज़्यादा बार, तो आपको तेल की खपत ज़्यादा भी होगा और प्रॉफिट कम होगा। वहीं ये जो आप देख सकते हैं ये करीब छः इंची का है, जो कि ये अभी भी चल सकता था, फिर भी मैंने एक पूरा नया सेट ही लगा दिया है, जो कि अभी ये जो आप देख सकते हैं अगर चाहेंगे तो इसको भी हम फिर से दोबारा यूज कर सकते हैं, पर मैंने पूरा सेट ही नया लगा दिया है, जिससे कि बार बार दिक्कत ना होगा। अधिकतम अढ़ाई इंची वाला ही घिसता है, ये जो देख सकते हैं। इसकी अगर प्राइस और रेट की बात की जाए तो आपको एक सौ पचहत्तर रुपये मैंने इंच लिया था, जो कि ये जो देख सकते हैं ये बरहम अढ़ाई इंची के आसपास है, अढ़ाई इंची है। और ये जो देख सकते हैं तीन इंची है, ये शायद छः इंची के आसपास होगा, छः या पाँच इंची जो भी है, मैंने नापा नहीं है, एक अनुमान से बोल दे रहे हैं। ये है जो कि अगर आप मार्केट में खरीदने जाइएगा तो एक सौ सत्तर से बहत्तर रुपये इंच मिलेगा, जो कि अगर कंपनी के लीजिएगा तो हो सकता है अस्सी नब्बे रुपये इंच मिल भी जाए, क्योंकि थोड़ा सा महंगाई कंपनी के अनुसार से दस बीस रुपये हो सकता है इंची पर ज़्यादा मिल जाए। ये लोकल कंपनी का इसीलिए हमें एक सौ सत्तर अस्सी के रुपये इंची मिला था। तो यही आपको छोटा सा जानकारी देना था। अगर वीडियो पसंद पड़ता है तो वीडियो को लाइक करें और नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी टाइप का हम आपके लिए हमेशा वीडियो लाते रहेंगे। और जब भी हम बरहम को चेंज करेंगे एक हफ्ता या एक दो महीना बाद भी ऐसे, तो पंद्रह दिन बाद हम सोच रहे हैं इसे हम चेंज ही कर देंगे, क्योंकि आगे तेल गिरने लगा है, जो कि आप वीडियो में देख ही चुके होंगे कि थोड़ा सा आगे तेल गिर रहा है। तो हम जब भी चेंज करेंगे उसका वीडियो हम आपको बनाकर अवश्य देंगे। फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ।